दोस्तों अगर आप फर्स्ट टाइम किसी कंपनी की अकाउंटिंग वर्क मेंटेन कर रहे हो, चाहे आप टैली सॉफ्टवेयर में कर रहे हो या बीजी सॉफ्टवेयर में कर रहे हो या इनके अलावा किसी भी कंपनी का अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर हो सकता है, तो आपको शुरुआत में उस अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में कंपनी क्रिएट करने के जस्ट बाद में और कोई भी वाउचर की एंट्री करने से पहले कौन कौन सी सेटिंग्स को आपको इनेबल करना होता है, कौन कौन से फंक्शन को आपको यस या नो करना होता है। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, आपने किसी कंपनी में पहली बार ही जॉब की शुरुआत करी है, आप बिल्कुल फ्रेशर हो, तो आज की इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में आज आपको मैं कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगा जो आपको फॉलो अगर आप उनको करते हो तो आपकी इन फ्यूचर की अकाउंटिंग उस कंपनी में काफी हद तक आसान हो जाएगी। क्योंकि अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में कुछ एक सेटिंग्स ऐसी होती है जो हमें कंपनी क्रिएट करने के जस्ट बाद ही करनी पड़ती है। अगर हमें उस सेटिंग्स को बिना चेंजिंग किए अगर हम वाउचर एंट्री की शुरुआत अगर हम कर देते हैं तो बाद में हम उन फीचर्स को इनेबल नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो तो इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, कोई भी स्टेप स्किप किए बगैर। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों में शेयर भी कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, ताकि हमारे आने वाली हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। आज की इस वीडियो में हम एग्जाम्पल लेने वाले हैं Tally Prime सॉफ्टवेयर का। अगर आप किसी कंपनी की जो अकाउंटिंग वर्क है वो Tally Prime सॉफ्टवेयर में करते हो तो आपको कौन कौन से फीचर्स को इनेबल या फिर डिसेबल या कौन कौन सी सेटिंग को ऑन करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर अभी जस्ट कंपनी क्रिएट करी है न्यू कंपनी के नाम से। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको टैली सॉफ्टवेयर में या किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में नई कंपनी क्रिएट करने का प्रोसेस क्या होता है वो सबसे पहले आपको पता होना जरूरी है। अगर आपको ये नहीं पता भी टैली सॉफ्टवेयर में कंपनी क्रिएट करने का सही प्रोसेस क्या है तो इसके बारे में मैंने एक स्पेशल सेपरेट वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उसको आप जरूर देखिएगा। और उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, तो आपको वहां से इसका लिंक मिल जाएगा। और ऊपर आपको आई बटन पर भी टैली सॉफ्टवेयर में न्यू कंपनी कैसे क्रिएट करते हैं इसका लिंक मिल जाएगा। तो हम बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की। तो जैसे भी आपने टैली सॉफ्टवेयर में कंपनी ओपन कर ली, वो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, उस कंपनी में आपको जीएसटी इनेबल करना होगा। अगर आप जिस कंपनी की अकाउंटिंग वर्क मेंटेन कर रहे हो अगर वो कंपनी रजिस्टर्ड है तो, चाहे वो कंपोजिशन डीलर में रजिस्टर्ड है चाहे वो रेगुलर डीलर में रजिस्टर्ड है, तो जीएसटी को इनेबल करने से करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो आपको सबसे पहले टैली सॉफ्टवेयर में यहाँ पे कंपनी का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको जाना पड़ेगा। और उसके बाद में आपको फीचर्स में। आप शॉर्टकट एफ इलेवन भी यूज कर सकते हो, तो आप चाहे इस पे भी जा सकते हो। तो उसके बाद में आपको सबसे पहले जीएसटी को इनेबल करना पड़ेगा। हालांकि वैसे तो बाय डिफॉल्ट Tally Prime software में जीएसटी यस ही रहता है, लेकिन उसके बाद में कुछ सेटिंग्स आपको करनी पड़ती है। तो आपको इस टैक्सेशन में फर्स्ट ऑप्शन ही दिखाई देगा यहाँ पर enable goods and service tax यानी कि जीएसटी। तो इसको हम करेंगे यस। तो जैसे हम इसको यस करेंगे तो कुछ इस तरीके की जीएसटी डिटेल्स के बारे में ये विंडो ओपन होगी। तो उसमें स्टेट वगैरह, इसका रजिस्ट्रेशन टाइप। अब बात आती है रजिस्ट्रेशन की। तो आपको ध्यान में रखना है जिस कंपनी की आप अकाउंटिंग वर्क मेंटेन कर रहे हो तो उस वो कंपनी रजिस्ट्रेशन है या नहीं है उनके पास। अगर रजिस्ट्रेशन है तो वो रेगुलर में है या फिर कंपोजिशन में है, तो इन दोनों में से आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर रेगुलर है तो आप रेगुलर सेलेक्ट करोगे, या फिर वो कंपोजिशन में रजिस्टर्ड है तो कंपोजिशन सेलेक्ट करोगे। अब ये रेगुलर डीलर और कंपोजिशन डीलर में क्या डिफरेंस होता है, इस पर भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो को भी आप जरूर देखिए ताकि आपको इन दोनों का सही तरीके से पता लग सके भी इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। चलो हम मानते हैं भी आपकी कंपनी रेगुलर है। और उसके बाद में जीएसटी एप्लीकेबल, तो आप यहाँ पर अगर आप फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस बाईस की अगर आप वर्किंग कर रहे हो तो आप एक अप्रैल इक्कीस भी कर सकते हो, एक अप्रैल बीस भी कर सकते हो, बैक पीछे का भी कर सकते हो अगर आपकी कंपनी पुरानी चल रही है। तो अब कंपनी की भी अकाउंटिंग दो तरीके से होती है। एक ऐसी कंपनी भी जिसका अकाउंटिंग वर्क तो काफी टाइम से चल रहा है, यानी कि काफी टाइम से वो मैनुअल बुक्स को रिकॉर्ड कर रहे हैं, लेकिन वो फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस में शुरुआत उन्होंने फर्स्ट टाइम कंप्यूटराइज करी है। तो ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ पे एक जुलाई दो हज़ार सत्रह भी कर सकते हो, या आप एक अप्रैल इक्कीस भी पड़े तो भी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में जिस कंपनी की आप अकाउंट्स देख रहे हो तो उसका जीएसटी नंबर वो आपको पंद्रह डिजिट का यहाँ पर लिखना होता है। और उसके बाद में यहाँ पर ये ऑप्शन पूछेगा जीएसटीआर वन रिटर्न्स के बारे में भी, आपकी जो कंपनी है वो जीएसटीआर रिटर्न मंथली फाइल करती है या फिर क्वार्टरली रिटर्न फाइल करती है। तो ये आपको उस कंपनी की सिचुएशन के अनुसार देखना होगा। उनके आपको टैक्सेशन के यानी कि जो उनका सीए है या फिर उनका एडवोकेट है जो उनका फाइनेंशियल ईयर वर्किंग देखते हैं, तो उनसे आपको पूछ के यहाँ पर इसको फिलअप करना पड़ेगा। अगर आपको अभी तक नहीं पता भी वो क्वार्टरली है या मंथली है तो आप एक बार इसको मंथली भी सिलेक्ट करके रख सकते हो, तो आप इसको बाद में भी मॉडिफाई करके क्वार्टरली कर सकते हो। तो हम यही मान के चल रहे हैं वो उनकी मंथली है। और उसके बाद में हम इसको करेंगे यहाँ से एक्सेप्ट। तो ये तो थी फर्स्ट सेटिंग। कंपनी क्रिएट करने के जस्ट बाद आपको जीएसटी को इनेबल करना है। अब बारी आती है उस कंपनी में जो उनके लेजर्स हैं यानी कि खाते जिनके साथ वो डील करते हैं, चाहे उनके वो कस्टमर है या जिनसे वो सामान खरीदते हैं, यानी कि उनके जो सप्लायर्स हैं उनके लेजर भी। अगर कंपनी बिल्कुल फ्रेशर है, बिल्कुल नई कंपनी है, यानी कि पहली बार फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस बाईस में शुरुआत करी है, तो अब तो लेजर तो उनके पास ज़्यादा होंगे नहीं। अगर जो भी लेजर आपको पता है तो उनका लेजर आप क्रिएट कर सकते हो। अगर कंपनी काफ़ी टाइम से चल रही है, यानी कि बिजनेस काफ़ी पुराना चल रहा है, तो उनके पास में जो फाइनेंशियल ईयर, जैसे कि अभी हम बात करें भी जो अभी जो नया सेशन चल रहा है फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस बाईस का, तो जो इनका इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस का फाइनेंशियल ईयर एंड हुआ है दो हज़ार बीस इक्कीस का, तो उनसे आपको बैलेंस शीट लेनी पड़ेगी और उनके बैलेंस शीट को लेके उनके लेजर्स आपको क्रिएट करने पड़ेंगे। तो अब लेजर क्रिएट करने के लिए जैसे हम क्रिएट पे जाएंगे, उसके बाद लेजर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर उन लेजर का हम नाम लिखेंगे। सबसे पहले आपको बैलेंस शीट को देख के कैपिटल अकाउंट के लेजर बनाने हैं, फिर आपको बैंक के लेजर आपको क्रिएट करनी है। अब मान लीजिए अब कोई जो इनकी कंपनी है उनका जो प्रोपराइटर है सुमित कुमार, तो आपने सुमित कुमार के नाम से लेजर बना दिया और उसके आगे हिंट में आपको यहाँ पर दे देना है प्रोपराइटर, ताकि पता चलता रहे, क्योंकि सुमित कुमार के नाम से कस्टमर भी तो हो सकता है। तो आपको थोड़ा सा अगर आप उसके नाम के आगे हिंट दे देंगे तो पता चलता रहे कि ये सुमित कुमार प्रोपराइटर का लेजर है। अब उसके बाद में जैसे अंडर ग्रुप में उनका कैपिटल अकाउंट ही रहेगा। अब उसके बाद में अब कंपनी अगर पुरानी चल रही है तो फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार जो बीस इक्कीस की बैलेंस शीट बनेगी तो उसमें उनका ओपनिंग बैलेंस भी आएगा, तो आपको यहाँ पर उनका ओपनिंग बैलेंस भी लिखना पड़ेगा जो पिछले साल में उनका कितना क्लोजिंग बैलेंस बचा हुआ है कैपिटल अकाउंट में। अब ये टैली सॉफ्टवेयर में किसी भी लेजर का ओपनिंग बैलेंस डालने का सही तरीका क्या है, इस पर भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है और इस वीडियो का लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है भी हम टैली सॉफ्टवेयर में किसी भी लेजर का ओपनिंग बैलेंस किस प्रकार पोस्ट करते हैं। तो सेकंड बात आपको ये ध्यान रखनी है भी लेजर बनाओ, अगर आपको ओपनिंग बैलेंस अभी नहीं पता है तो आप इसको एक बार ब्लैंक भी छोड़ सकते हो, इसको आप मॉडिफाई करके बाद में भी हम इनेबल कर सकते, यानी कि बाद में भी इसको पोस्ट कर सकते हैं जो इनका बैलेंस है। कई बार ऐसा होता है भी आज हम लेजर बना रहे हैं लेकिन अभी तो जो फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस की बैलेंस शीट है वो प्रॉपरली सही तरीके से फाइनल हुई नहीं है, तो हम एक बार लेजर क्रिएट कर लेंगे लेकिन ओपनिंग बैलेंस को छोड़ देंगे। अगर फाइनल हो चुकी है तो बैलेंस शीट को देख के आपको ओपनिंग बैलेंस भी यहाँ पर डालना पड़ेगा और ओके करेंगे। अब तीन नंबर पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, स्टॉक आइटम आपको क्रिएट करनी है। स्टॉक आइटम मतलब ऐसी स्टॉक आइटम जिसपे वो ट्रेडिंग करते हैं। तो स्टॉक आइटम क्रिएट करने का भी सेम वही प्रोसेस। हालांकि लेजर क्रिएट करने का सही तरीका क्या है, स्टॉक आइटम कैसे बनाई जाती है टैली सॉफ्टवेयर में, इन सभी पर मैंने सेपरेट अलग अलग प्रैक्टिकली वीडियो बनाए हुए हैं। तो आप हमारे चैनल पे जाके Tally Prime की प्लेलिस्ट को ओपन कीजिए, आप वहां पर आपको टैली से संबंधित सारे वीडियो मिल जाएंगे।
तो अब स्टॉक आइटम भी आपको क्रिएट करनी पड़ेगी। अब स्टॉक आइटम भी अगर जो प्रीवियस ईयर की बैलेंस शीट है तो उनमें जो क्लोजिंग स्टॉक बचा हुआ आइटम का, तो वहां से आप उनकी स्टॉक आइटम ले सकते हो और उन सभी स्टॉक आइटम का नाम आपको यहाँ पर रखना पड़ेगा। उसके बाद में सारी जी एस टी की डिटेल से संबंधित है स्टॉक आइटम की, वो सारी आपको फिलअप करनी पड़ेगी एच एस एन कोड के साथ में। और अगर उनका ओपनिंग बैलेंस कितना स्टॉक क्लोजिंग बचा हुआ है पिछले यानी कि प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर का, तो वहाँ पे उसकी क्वांटिटी भी यहाँ पर लिखनी पड़ेगी और कितने रुपए का वो सामान था जो स्टॉक आइटम है उसकी वैल्यू भी यहाँ पर आपको डालनी पड़ेगी। तो ये था पॉइंट नंबर तीन। अब चार नंबर जो पॉइंट है वो है अभी जिस कंपनी में आप जो आपने कंपनी अभी क्रिएट करी है उस कंपनी का बैकअप लेने का जो पाथ है उसको सेट करके रखना। अब पाथ का सेट करने के लिए हम डेटा पे जाएंगे और उसके बाद में आपको ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पर बैकअप का, क्योंकि हमें कंपनी की अकाउंटिंग वर्क मेंटेन कर रहे हैं तो हमें बैकअप प्रॉपरली डेली लेना कंपलसरी है। तो हम बैकअप पर जाएंगे और बैकअप पर जाने के बाद आपको यहाँ पर जो बैकअप का जो डेजिग्नेशन है यानी कि इसकी पर्टिकुलर एक लोकेशन है वो आपको सेट करके रखनी पड़ेगी। अब ये आपको ध्यान में रखना है भी जो बैकअप की जो लोकेशन है ये सी ड्राइव में नहीं होनी चाहिए, या फिर अगर आपकी जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है यानी कि जो आपका विंडो इंस्टॉलेशन है वो अगर डी ड्राइव में है तो आपको डी में नहीं रखना, यानी कि जिसमें आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उस ड्राइव में आपको बैकअप का लोकेशन सेट नहीं करना है, क्योंकि इसमें हमारा अगर कोई विंडो क्रैश होती है तो हमारा बैकअप ही क्रैश होने का चांस रहता है। तो इसके अलावा आप इसके बैकअप का भी जो लोकेशन है वो जिसमें ड्राइव आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको छोड़ के आप अदरवाइज किसी भी ड्राइव में इसका लोकेशन सेट कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर डी ड्राइव में सेट किया हुआ है और इसमें डी ड्राइव के अंदर एक फोल्डर बना हुआ है फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस का, तो यहाँ पर आप इक्कीस बाईस का या फिर आप इसको डे वाइज भी क्रिएट कर सकते हो। तो अब टैली सॉफ्टवेयर में बैकअप लेने का सही तरीका क्या है इस पर भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, तो इस वीडियो का लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां पर भी इसको देख सकते हो। अब लास्ट बात आती है पॉइंट नंबर पांच की, वो होता है वाउचर नंबर की सेटिंग को लेके। अब वाउचर नंबर की सेटिंग को लेके जैसे कि हम जब हम एंट्री करोगे, अब मान लीजिए आप सेल वाउचर की एंट्री कर रहे हो आप, तो अभी अगर आपकी कंपनी मैनुअल बिल बुक साथ में रखती है सेल वाउचर की, तो जो सेल वाउचर है आप चाहिए भी आपको जो उसकी जो सेल की जो मैनुअल बिल बुक है उस बिल बुक के ऊपर जो वाउचर का नंबर लिखा हुआ है वो यहाँ पर आप मैनुअल रूप से लिख सको, क्योंकि अभी ये जो बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग है ये ऑटोमेटिक है, तो आपको इन सभी वाउचरों की जो सेटिंग है वाउचर सीरीज की वो मैनुअल करनी पड़ेगी। तो कैसे होगी, इसके लिए हम अल्टर पे जाएंगे और वाउचर टाइप को सेलेक्ट करेंगे। वाउचर टाइप पर जाएंगे तो आप इस वाउचर टाइप में जाएंगे तो सारे वाउचर आपके सामने ओपन हो जाएंगे। अब आपकी कंपनी में सेल वाउचर भी यूज होगा, परचेज भी होगा, पेमेंट भी होगी, रिसिप्ट भी होगी, कॉन्ट्रा भी होगी। तो जो जो वाउचर्स आपके यूज होते रहेंगे उन सभी को आप सेटिंग उनकी चेंजिंग करनी है। तो सबसे पहले हम चेंज करते हैं परचेज वाउचर की। तो इसमें से हमने परचेज वाउचर को सेलेक्ट कर लिया है और उसके बाद में यहाँ पर मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग, इसको हम यहाँ से बाय डिफॉल्ट ये ऑटोमेटिक है तो हम ऑटोमेटिक हटा के इसको करेंगे मैनुअल, और उसके बाद में प्रिवेंट डुप्लीकेट्स को कर देंगे यस। अब उसके बाद में सेल वाउचर, अब सेल वाउचर भी ये ऑटोमेटिक है। अब ये अगर सेल वाउचर, अब ये डिपेंड करता है उस कंपनी पे जिस कंपनी की आप अकाउंटिंग वर्क मेंटेन कर रहे हो। अब या तो उस कंपनी की बिल बुक मैनुअल साथ चल रही हो तो यहाँ पर आपको केवल मैनुअली और यस करना है। अगर वो कंपनी चाहती है भी हमें जो बिलिंग है वो सारी हंड्रेड परसेंट कंप्यूटराइज ही करनी है, तो उस कंडीशन में आप जाते हो भी जो आपकी जो इनवॉइस की सीरीज है वो एक स्पेसिफिक मतलब कोड के साथ सेट हो, तो आपको यहाँ से ऑटोमेटिक करना पड़ेगा और ऑटोमेटिक करने के बाद में इसकी एडवांस कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग को भी आपको यस करना पड़ेगा। ये ऑप्शन आपको दिखाई देगा यहाँ पर ऑटोमेटिक करने के बाद में। तो जैसे ही आप इसको यस करोगे तो कुछ इस तरीके की विंडो ये सामने आएगी। तो अब ये सेल वाउचर में जो स्पेसिफिक कोड के साथ अगर हम वाउचर सीरीज की सेटिंग हम करते हैं तो किस प्रकार करते हैं, इस पर भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। तो इस वीडियो का भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो इस वीडियो को भी आप जरूर देखिए भी आप पर्टिकुलर किसी कोड के साथ हम सेल वाउचर की सेटिंग किस प्रकार करते हैं, तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स। अब बाकी तो सेटिंग जो भी आपके जरूरत के अनुसार फंक्शन को यस करना नो करना ये चलती रहेगी। अब ये सारी सेटिंग करने के बाद जब बात आएगी वाउचर की पोस्टिंग करने की, तो आप उस कंपनी के सबसे पहले परचेज वाउचर को पोस्ट कीजिए। आप ऐसा ना हो कि आप डायरेक्टली जाते सेल वाउचर को करेंगे, क्योंकि आप जैसे परचेज करोगे तो परचेज में आपको जो स्टॉक आइटम परचेज इनवॉइस में जो बनी होती है उसके अकॉर्डिंग आप सारी स्टॉक आइटम भी क्रिएट हो जाएगी, ताकि आप जब सेल करोगे तो आपको प्रॉपरली सही तरीके से पता चलता रहे भी कौन सा स्टॉक आपके पास अवेलेबल है, कौन सा स्टॉक कोई नेगेटिव तो नहीं जा रहा है। तो ये सारी बातें आपको उस वक्त साथ के साथ पता चलती रहेगी। तो आपको जो शुरुआत है वो परचेज वाउचर के साथ में करनी होती है। तो दोस्तों आज की वीडियो अगर अच्छी लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक देके जरूर जाना। तो दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वो भी जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।